और अब बात कर लेते हैं भेडियों के आतंकी तो बहराईश में भेडियों की तलाश जा रही है आप इस पूरे ऑपरेशन पर सरकार के पहनी नजर है मुख्यमंत्री योगी की सक्ती का भी असर देखने को मिल रहा है ऑपरेशन भेडियों को लेकर हाई अलर्ट जारी कर दिया क्या है पॉलिस प्रिशासन समित कई वे भागों के अधिकारी करमचारी फिल्ट पर इस वक्त मौझूद है आपको बता दे कि आदम खोर भेडिया रात करीब 10 से सुबह 5 बजे के बीच ही हमला करता है और इस दोरान सभी टी में जो आपर इस वक्त ग्राउंड जीरो पर कांद कर रही है वो रात के 10 बजे से सुबह 5 बजे तक बिल्कुल अलर्ट मोट पड़ है और यहां तक भी कह दिया गया है कि अगर भेडिया दिखता है अगर पकड में नहीं आता है तो उसे गोली माने के भी आदेश दे दिये गाई है तो अब एक तरह से कह लिजे इस ओपरेशन को जबर्दस तरीके से अंजाम दिया जा रहा है क्योंकि वहां जो आम लोग है अब वो इससे बहुत परिशान होका है अब तक कईयों को भेडिया ने अपना निवाला बना लिया है कईयों को खायल कर दिया है आब वहां के लिए एक तरह से कह लिजे कि भेडिया आतंक का प्रयाय बन गया है अब इसलिए सियम योगी ने सक्ति के साथ कहा है कि आप जितने भी टीम बना सकते हैं बनाईए फिल्ड पर उतरिये भेडियों को पकड़िये और अगर नहीं पकड़ पाते हैं तो फिर इस भेडियों को गूलिम बार देजे और अब बात उस भेड़िये की करते हैं जिसकी उत्तर प्रदेश की सियासत में एंट्री हो चुकी है निशाने पर अखलेश जादावेयों और शुपाल गाता सियम योगी ने ना सिर्फ अखलेश और शुपाल की तुलना भेड़िये के आतंक सिकर दी बलकि उन्होंनी 2017 से पहले भेड़िया काल की भी का भी सिकर किया है जिन भेड़ियों के तांडों से 50-50 गाओं में देश्यत थैली है जिस भेड़िये के आतंक से बच्चा बच्चा डरा सहमा है अब उस भेड़िये पर उत्तर प्रदेश की सियासत आक्रामक हो चुकी है अखलेश यादव ने जैसे ही आदम खोर भेड़ियों को यूपी की सियासत में एंटर करवाया वैसे ही योगी ने जुबानी एंकाउंटर कर दिया सियम योगी ने भेड़ियों के आतंक को समाजवादी पार्टी के शासनकाल से जोड़ दिया और बता दिया कैसे 2017 से पहले सियासी भेड़िये उत्पात मचा रहे थे चाचा और भुटीजे में होल लगती थी वसूली को ले करके कौन कितना वसूल कर ले एरिया बटे हुए थे मैं देख रहा हूं है इस समय कुछ आदम खोर भेड़िया प्रदेश के अंदर अलग अलग जन्पदों में उत्पात मचा रहे हैं और कमोवेस यही स्थिती 2017 के पहले प्रदेश की थी यह लोग उस समय कितने तबाई मचाई वे थे किसी से चुपावा नहीं है और इनके भी एरिया बटे वे थे वो सूली के कहीं चाचा कहीं बतीजे माह भारत के सारे रिस्टे थे सारे रिस्टे थे सियम योगी ने ना सिर्फ समाजवादी पार्टी के शासनकाल को भेडियों की देश्चत से जुड़ा बलकि उन्होंने अकलेश यादव और शिपाल यादव को भी निशाने पर ले लिया सियम योगी ने कहा चाचा भतीजा 2017 से पहले प्रदेश में भेडिया राज लाना चाहते थे भेडियों की तरहे इनके भी वसूली के इलाके बटे हुए थे दोनों आदम खोर भेडियों की तरहे उत्पात मचा रहे थे योगी की इसी टिपणी पर जब निउज 18 के रिपोर्टर ने अखलेश से सवाल पूछे तो उन्होंने सवाल को नजर अंदाज करते हुए रुख विधान सभा का कर लिया सदन में वाकाईदा लखीमपूर पीली भी वहराइच सराबस्ती और आपके विजनोर उन जिरों की सुची दी गई कि यहां से लोगों के जंगल से जो जानवार आ रहे जिसकी वज़े से जान जा रही है कई सोर किसान गरीब उनकी जान गई है हम लोगोंसे मदद के लिए भी और रहे हैं सियासत के इस भेडिया काल में अब जुबानी संग्राम छड़ चुका भी जे पी तो समाजवादी पार्टी भी अब हमलावर हो चुकी है। यानि जिस भेडिये को निपटाने के लिए वन विभाग समेथ यूपी पुलिस दलबल के साथ खेत खलियानों की खाक चान रही है। अब उसी भेडिये की तहशत पर सियासब भी जमकर हो रही है। और जिक्र 2017 से पहले समाजवादी पार्टी के शासनकाल का हो रहा है। और कौशांबी में भी आधमकोर भेडिये ने एक बच्चे समय तीन लोगों पर हमला कर दिया। भेडिये के हमले में तीनों गंभी रुपसे जखमी हो गाए हैं जिनने इलाच के लिए अस्पताल में एडमिट करा दिया किया है। भेडिये के हमले के बाद इलाके में एड़ भटे के पास तीन जमली जानदरों की वीडियो भी सामने आए। जसमें ग्रामणों में देश्चत का माहौल है। ऐसे में आप ग्रामण लाठी और रंडे लेकर रात में आपने मवेशे और परिवार के रखवाली कर रही है। करारी थाना शुत्र के निवारी और खोजवापूर गाउं के ये खटना पताई चारी है। बहराई सीतापूर के बाद अब कौसांबी में भी भेडियों के खौप से लोग दहसत में हैं। कौसांबी के जिला मुख्यालय मंझनपूर से महज 8 किलो मीटर की दूरी पर निवारी गाउं के ग्रामिडों का याद दावा है कि यहां पर भेडियों ने बच्चे समें तीन लोगों पर हमला किया है। दाखि तीनों लोग भेडियों के हमले में चक्वी हुए जिनका एक निजी अस्पटाल में इलाज किया जा रहा है। हमारे साथ लोग मौजूद हम बातचीत करेंगे जो रात में इस वक्त कहीं न कई भेडियों के खौब से काउं में पहरा दे रहे हैं उनसे बातचीत करेंगे क्या घटना घटी थी पहले तो हम उस सक्ष से बात करेंगे जिसके चोट लगी हुई है कैसे चोट लगी आपके है सर जी हम बकरिया चरा रहे थे नदी किनारे तो नीचे बैठे हुए थे मच्छी पकड़े थे तो उधर बच्चे को जो छोटा बच्चे को हम लाकिया था तो उसने चिलाया उधर बच्चे लोग सब बकरिया पकरिया चरा रहे थे तो हमने समझा बच्चे लोग जगड़ा तो देखे ना कुछ दूर तक निकल गया था कुछ दूर निकलने के बाद में जब उसको बोला कि यह जानवर जा रहा है तो पीछे लौट के हमारे उपर हमला किया पौन सा जानवर था वो जी भेडिया सारत कितने संख्या में तो यह की विश्टम दिखाई दिया उसके साथ हम से बात्चीत करेंगों ज़िस गाओं के घ्रामिट हैं यह पनने काई यह हो रहें कि पणज्या नीडरे के दिखा करेंगे हभेडिया ने क्या कि कोशिस करेंगे कि आखिर क्या हुआ तो मतलब रच्छा का वो देखने के लिए कितनी के संख्या में थे बाकि सबसात में नहीं गए और भी लोग हम उनसे बात चीत करेंगे आपके हाथ में लाठी है किस बात की दहसा थे आप यहां पे जानमन निकला है भेडिया राद बिराद में दिन में भी तोरता है राद में भी लड़के लोग सोते हैं गर में और सीम योगी की दौरे की अब बात कर लेते हैं तो सीम योगी आज सुबे साड़े दस बज़े आयुध्या पहुचने वाले हैं मौकिमंत्री योगी का हेलिकॉप्टर राम कथा पात पहुचेगा यहां से सीम योगी राम सेवकपूरम में शिराम नात स्वामी मंदिर में आयुचित तर्थार्मी का नुष्ठाम में हिस्सा लेने पहुच रहे हैं पहरी बार लखना से बाहर गोरकपूर में कारिक्रम का आयुचन होगा सिएम योगी पहली बार लखना की जगा को रखभूर में हो रहे आयुचन में पहुचेंगे यह कारिक्रम शांपूद चार ब्रक लक्त ले लखा देआ है पार्टी कारेले में जालाउन जिले की बैठक होनी है बैठक में जालाउन जिले के जिला देक्षो समेथ तमाम पतर दिकारी को पुलाया क्या है S.P. कारेले में होने वाली बैठक में अखिलेश शादव तमाम पताधिकारियों के आगे की रनीती पर काम करने के बारे में बताएंगे आपको बता दे कि बतवार को गुरकपूर जिले की बैठक हुई थी जसमें तमाम पताधिकारी भी शामिल हुए थे और अब जालों की बैठक में भी तमाम पताधिकारीयों के बुलाए गया जसमें अकलेश शादव इनसे आगे की रनीती पर चच्चा करने वाले हैं और आप खबर प्रियाग राज से लेते हैं जहापर नकली नोट शापने वाले जाम या हबीबिया मदरसे पर बड़ी कारवाई हुई है प्रियाग राजविकास प्राधिकरन ने मदरसे को सील कर दिया है करमचारियों और छात्रों को बाहर निकाला गया है जिसके बार अवायद निर्मान के कारण मदरसे को सील किया गया मदरसे के वाहा नोट इस भी चस्पा कर दिया गया है हम आपको बता दे कि मदरसे में अकली नोट की छापाई चल रही थी मदरसे से आपती जनक किताब मिली थी मदरसे के प्रिंसिपल को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है साथ ये नकली नोट के दो मास्टर माइंड को भी गिरफतार कर लिया गया था और अब सील की कारवाई की गई और यहां पर करीब सतर बच्चे थे 12 प्रवंध कमेटी के लोग थे इसके साथ यहां पर जो उनके परिवार को लोग रहते थे तक्रीबन सो लोग ते जिने यहां से बाहर निकाला गया और बाहर दिकालने के बाद इस मदर्से को पूरी तरह सील कर दिया गया है सीलिंग के बाद यहाँ पर प्रियाग्राज विकास प्राजकरन की ओर से एक नोटिस बोर्ट भी लगाए गया है जिसमें साथ तोर पर यह लिखा गया है कि अनास्कृत होने के चलते यह निर्मार सील किया गया है इस निर्मार में सील को तोड़ना पुना निर्मार की आई बी के साथी साथ एलाई उ यूपी एटियस और यस्टी अफ यह तमाम जो एजेंसिया हैं वो लगातार इसकी जाच कर रही है और इस मामले में विदेशी फंडिंग से लेकर आतंकी कनेक्शन की बात हो या फिर इस मामले में अवर निर्मार की बात हो हर एंगिल से कार करन की ओर से बुल्डोजर का भी आक्शन देखने को मिल सकता है सर्वेस दुबे निवजरीन प्यागराज